आजकल 8-10 साल के बच्चे भी नशिले पदार्थों के आदी हो रहे हैं और वो आदी होने के बाद में मालूम परता है कि वो आदी होए सिगरेट अंबाकू वाइटनर फिस्पिरिट पेट्रोल ब्राउन शुगर दांजा ऐसे अलग-अलग पदार्थ जो है तो वो पदार्थ को है आदी पच्चे होते हैं और वो कौनसे बच्चे ऐसे हो सकते हैं देखने के लिए आज का यह वीडियो है कि कौनसे बच्चे यह पदार्थों के आदी हो सकते हैं तो यह वीडियो में आपका स्वाधत है मेरा नाम है डॉक्टर दिपकर कर में मनोविकार सेक्स रोक सम्मोहन तथा वैसन मुगी तग महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूं हम देखेंगे आज के यह वीडियो में कि बारा ऐसे कौनसे सूत्र या पॉइंट्स है कि जो बच्चों में है तो आपका बच्चा नशिली बदार्थों का आधी हो सकता है तो ऐसे कौनसे है नंबर एक कि बच्चों की स् सेल्फ एस्टिम कमजोर है तो ऐसे बच्चे जल्दी ही आधी हो सकते है नंबर दो माबाप के साथ में कमजोर रिष्टे मतलब माबाप के साथ में बैठना नहीं उग्यात में बाच्चीत नहीं करना माबाप की बहुत धोस होना बहुत ऐसा उसके पिताजी जैसे हिटलर है बहुत धोस है उनकी, बहुत धरारा है ऐसा, कि डर लगता है उनके साथ में, रिष्टे अच्छे नहीं है, तो मतलब स्पेशली पिताजी के साथ में, तो ऐसे बच्छे बहुत डर डर रके रहते हैं, और वो दूर दूर तक चले जाते हैं, माबाप से, और फिर वो आदी हो नमबर तीन, घर में संसकार नहीं है, और जब घर में संसकार नहीं है, और जब घर में संसकार नहीं रहते हैं, और अच्छा बुरा क्या है, खड़ा खोड़ा क्या है, और ऐसे संसकार नहीं है, और फिर वो जब संसकार नहीं रहते हैं, तो बच्चे इसके हादी हो जाते ह नबर चार का पॉइंट जो है कि बच्चों में जिए सम्वात काउशल जो नहीं कम बाच्चित करने वाला बच्चा जो है उसके communication skills कम जो रहे और बच्चों को माबाब ज़्यादा बोलने जो नहीं तू जुब बैट तेरे को अकल नहीं तेरे को समझता नहीं तू बच्चा है अभी तू ज़्यादा बाच्चित मत कर ऐसा जब हो जाता है तो उसके communication skill कम हो जाते है और फिर ऐसे बच्चों में पाया गया है कि वो आजी हो सकते है नमबर पांश का जो पॉइंट है अनुशासन हीनता अनुशासन डिसिप्लिन नहीं है माबाप में क्या होता है कि यसी माबाप में या घर में दादा दादी होंगे तो उसमें popularity contest है कि कौन जादा लोग प्री है बच्चे ने कुछ मांग लिया तो पिता जी उसको जली दे देंगे पिता जिन नहीं बोला तो मा दे देंगी उसको लगता कि ने अपन बच्चों को दे देंगे तो अपन बच्चों में प्री हो जाएंगे और माबाप ने दिया नहीं तो दादा दादी वो दे देंगे बोलेंगे ने बच्चा चोटा उसको दे दो फिर बच्चों को समझता उठाके कब गलत लाइन पे लग जाएंगे मालूम भी नहीं पड़ता है चेटवा पॉइंट जो है कि बच्चों को परिणामों की कलपना नहीं है कि ऐसे यह नशीले पदार्थ लेने के बाद में होता क्या है इसलिए वह एक चूरियसिटी है उसुपता है वहां से फिर बच्चे लेते हैं और फिर उसके आदी हो जाते हैं नमर साथ का पॉइंट जो है वह फ्रस्टेशन टॉलरंस उनमें नहीं है फ्रस्टेशन टॉलरंस इसका मतलब ऐसा है कि उनको जब कोई भी चीज चाहिए तो चाहिए तो उनको धिरज नहीं है जब उनके मन में चहात तयार हो जाती है तो उनको वह चाहिए ही चाहिए और जल्दी चाहिए क्योंकि बच्पन से उनको ऐसी आदत लगा हुई जाते हैं जो आटवा पॉइंट इस सपूल में असफलता श्रय बच्छा बार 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 श्रय फैल हो रहा है बच्चे अपले उसके टीचर जो है उसको बहुत टीचर की द्हुस है बच्छों को स्कूल में कोई समझ नहीं आ रहा है या बच्चों को बढ़ाबर दिख सकते हैं नवा मैंट यह है कि बच्चों का पढ़ाय में लख्षे केंद्रित नहीं होना एक उसका कारण में है वह है च्वाइपर एक्टिविटी बहुत ज्यादा बच्चा है प्रड़ रहता है बहुत ज्यादा शोर करना इदर से उदर खूदना मतलब मतलब यहां इसको कुछ छेड़ना चेड़का नहीं करना बच्चों की एक जगबे नहीं बैटना तो ऐसे बच्चे जो है जो इपर पिसाट होते हैं वो बच्चे भी फिर इसके आदी हो सकते हैं दस्वा पॉइंट यह है इंपल्सिव और अग्रेशन मतलब जो बच्चा हिंसा करने के लिए प्रवूर्ट तो होता है ज्यादा हिंसात्मक है जो आवेग में हैसा इंपल्सिवली फटाक से कुछ तभी कर देते है इसे बच्चे जो है वो नशली मतलब के आदि हो सकते हैं 11 points जो है कि जिनकी जो बच्चों के माबाब दोस्त नहीं है मतलब पाइटनरशिप नहीं है उनका और पित ओर जी का पॉता हो, माबाब का रिषिटा फूता हो ऊई माबाब सेपरेटड है है ये माबाब आपस मे हो सकते हैं आजकी यूटूब के उपर कोई फोटो आता है तो हो देखते हैं मुवी जैखते हैं तफी कि यह hero या वहां के जो villains जो है वो इसे नशिरी बदार्तों का 7 कर रहे हैं और फिर वह कैसा dialogue मारते हैं किस तरह का बरताओ करते हैं किस तरह का बड़पन बता दे कि he man कैसा he man है शराब पीता है मतलब कैसा बड़ा man है कैसा he man है ऐसा shop करते है तो वो उनके अडॉल रहते बच्चे और फिर वहां से वो तुरन उठा लेते और वो अपना वो भी एक trial करके चालू कर देते बाहर और माबाब को मालूम निरहता अब यह जो point में बारा बता है यह बारा point में से माबाब को हरदम दिमाग में रखना चीए कौन से point है वो उनको मालूम होना चीए बच्चे में कुछ ऐसा develop हो रहा है उनका ख्याल होना चीए बारा सूत्र जो है यह मेरे दिमाग में रहा तुम्हें देखूंगा मेरे दिमाग में तुम्हें क्या देखूंगा बच्चों में तो यह माबाब ने ख्याल रखना जरूरी है बच्चों के उपर ख्याल रखना जरूरी है prevention is better than cure ऐसा बोला जाता है तो बच्चों को आदि होने के पहले ही उनको prevention कैसा किया जाता है यव उसके लिए क्या-क्या करना की माबब ने उसके लिए स्टेप्स है यदि हर माबाप देखता है उसका मतलब उसकी उसका रीडिंग करता है उसके अपने दिमाग में रखता है तो डिफिनेटली बच्चे नशीली पतारतों के आदी नहीं होंगे यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो जरूर शेयर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो हमारा जो लेटिव रिलेटिव के साथ में बिना रिडिव के साथ मतलब बिना रिडिव के लोगों को अडमिट करते हैं तो थैंक यू वेरी मच फर वाचिंग दे वीडियो थैंक्स अलोट झालोट